नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूं yogesh व्यास, computer digiclass में आप सभी का स्वागत है। आज के lecture नंबर 203 एंड google sheet के lecture नंबर 5 में हम देखेंगे google sheet के फंक्शन जो 20 यूजफुल फॉर्मूलाज है उनके बारे में सीखने वाले हैं। तो आज का फॉर्मूला का पहला पार्ट हम शुरू कर रहे हैं, तो चलो फ्रेंड्स शुरू करते हैं। फ्रेंड्स ये है google sheet और पिछले वीडियो में जो पास वाले थंबनेल में आप देख रहे हो, ये वीडियो में मैंने कहा था आपको कि मैं फंक्शन के स्पेशल वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर होगा। तो चलो फ्रेंड्स, अगर वो वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज एक बार देख लीजिए और लाइक कर लीजिए, देन अब ये वीडियो देखिए। चलो हम बढ़ते हैं हमारा पहला फंक्शन की ओर। फ्रेंड्स आज का पहला फंक्शन है वो है sum function, जो बार हर जगह यूज करते हैं और आपको आता ही होगा, फिर भी एक बार टूक में समझा देता हूँ कि sum function क्या है। चलो फ्रेंड्स, यह आपके सामने एक छोटा सा डेटा है और ये डेटा में आप देख रहे हो कि कस्टमर के नेम है और प्रोडक्ट भी है, यूनिट भी है और प्राइस कितने वो है। तो चलो इस पर से हमें अमाउंट लेना है। तो ये फंक्शन तो आप जानते ही होंगे, अगर नहीं जानते हैं तो हम देख लेंगे कि ये फंक्शन, ये सेल मल्टीप्लाई हमें ये सेल करना है और एंटर प्रेस करेंगे और जैसे गेट करेंगे आपके सामने अमाउंट हाजिर होगी। लेकिन अगर ये अमाउंट का सम हमें करना हो तो कैसे करेंगे? तो सिंपल फॉर्मूला है सम के बारे, सम, sum function वाले बॉक्स में हम पहले सम का फॉर्मूला लगाएंगे। दो तीन तरीके फ्रेंड्स। सबसे पहले हम राइट प्रेस करेंगे और एस यू एम सम लिखेंगे। सम लिखेंगे, बहुत सारे सम के, अम, आपके सामने सजेशन होंगे, लेकिन एस यू एम लिखकर टैब प्रेस करना है। टैब प्रेस करेंगे, आपके सामने किस तरह से लिखा जाता है वो सारी बातें होंगी, ये सजेशन हो, लेकिन हमें यहाँ से अगर हम क्लोज कर, क्लोज कर देंगे तो हो जाएगा। चलो सम करने के लिए ये सेल प्लस ये सेल प्लस ये सेल, इस तरह से भी आप सम कर सकते हो, लेकिन ये तो बहुत लेंथी हो जाएगा, इसलिए हम दोबारा और एक रास्ता देखते हैं, सम लिखते हैं और यहाँ से यहाँ तक की रेंज, यहाँ से यहाँ तक मुझे सम करना है तो यहाँ से यहाँ तक की रेंज मैंने सिलेक्ट कर ली, ब्रैकेट और करेंगे, एंटर प्रेस करेंगे, सम हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आपके सामने इस तरह से सम हो चुका है। अगर फ्रेंड्स आपने यहाँ अगर फॉर्मूला नहीं लिखा, लिखा होता और यहाँ से लेकर यहाँ तक सिलेक्ट किया है, ये सेल तक सिलेक्ट किया है और यहाँ आप देख रहे हो फंक्शन के बारे में बहुत सारे फंक्शन लाइब्रेरी दिख रही है, यहाँ पर सम फॉर्मूला है। जैसे एक बार एंटर प्रेस करेंगे वो अपने आप खुद यहाँ से यहाँ तक की रेंज लेकर एक एंटर प्रेस करोगे वही फंक्शन अप्लाई हो जाएगा।
चलो फ्रेंड आगे बढ़ते हैं दूसरे फंक्शन की ओर। फ्रेंड्स आज का दूसरा फंक्शन वो है SumIf function. चलो देखते हैं सम इफ में क्या होता है। फ्रेंड्स हमने यहाँ पर सम तो कर लिया है, अब SumIf function क्या क्या रहता है। सम इफ में आप कंडीशन लगा सकते हो। कंडीशन कौन सी, हमें वही से सम करना है जो यहाँ कस्टमर नंबर ए हो, जिसका नाम ए हो उसी कस्टमर का सम हमें करना है। चलो फ्रेंड्स तो हम अप्लाई करते हैं इक्वल टू SumIf. सबसे पहला हमारा होगा क्या, रेंज। ये हमारी यहाँ नहीं फ्रेंड्स, यहाँ ये हमारी रेंज होगी, ये रेंज हो चुके हैं। दूसरा पैरामीटर है क्राइटेरिया, क्राइटेरिया लगाएंगे इक्वल टू क्राइटेरिया लगाएंगे ए, ये क्राइटेरिया लगाया और सम रेंज, सम रेंज कहाँ से करेंगे, ये, ये हमारी सम रेंज है। ओके, अब ब्रैकेट ओवर करेंगे, एंटर प्रेस करेंगे। आप देख रहे हो जो कस्टमर ए है उनका सम होता है 6500। तो फ्रेंड्स इस तरह से आप कंडीशनल सम भी कर सकते हो। चलो आगे बढ़ते हैं हमारे तीसरे फंक्शन की ओर। फ्रेंड्स हमारा आज का तीसरा फंक्शन है वो है SumIfs function. तो चलो फ्रेंड्स शुरू करते हैं। फ्रेंड्स आज का जो हमारा तीसरा फंक्शन था SumIf function. SumIf function में एक ही डिफरेंस है, ये दोनों में एक ही डिफरेंस है। इसमें आप सिंगल कंडीशन लगा सकते हो, आप इसमें मल्टीपल कंडीशन लगा सकते हो। एक से ज्यादा कंडीशन लगाकर आप सम कर सकते हो। जैसे कि मुझे चाहिए कस्टमर का नाम ए होना चाहिए और प्रोडक्ट का नाम सी computer होना चाहिए और उसी का मुझे सम लेकर आना है। तो चलो फॉर्मूला यूज करते हैं, equal to SumIfs function, tab press करेंगे। सबसे पहला का क्राइटेरिया होगा यहाँ से, अगर यहाँ पर आपको सजेशन नहीं मिल रहा है या क्वेश्चन मार्क पर टिक लीजिए, टर्न ऑन होगा। अगर न, इसे कोलैप्स करना है तो इस तरह से कर सकते हो। सबसे पहला होगा सम रेंज, हमें यहाँ से सम रेंज यहाँ तक चाहिए, ये हमारी सम रेंज हो चुकी है। कोमा लगाएंगे। दूसरा पैरामीटर रहता है क्राइटेरिया रेंज 1, यहाँ से क्राइटेरिया रेंज 1 हमारा ये रहेगा, बी टू बी इलेवन, कोमा लगाएंगे। क्राइटेरिया, क्राइटेरिया क्या है, क्राइटेरिया रेंज 1 में कौन सा क्राइटेरिया लेना है, हमें लेना है ए, हमारा क्राइटेरिया ए है। दूसरा क्राइटेरिया रेंज लगाएंगे, वो हो गया हमारी ये, यहाँ से यहाँ तक दूसरी क्राइटेरिया रेंज, और वहां पर हमें क्या क्राइटेरिया लगाना है, computer लगाना है। ओके, इस तरह से ब्रैकेट ओवर कर देंगे, एंटर प्रेस करेंगे। आप देख रहे हो 1000 यहाँ पर सम होकर आया है। लेकिन अगर समझ लो हमें चेंज करना है, हमें ए नहीं लेकिन ई वाले का लेकर आना है ई। तो हम यहाँ सिर्फ चेंज कर देंगे ई वाला, यहाँ से ई एंटर प्रेस करेंगे। आप देख रहे हो ई हो और computer हो, इस तरह से सम होकर आ चुका है। तो फ्रेंड्स कुछ ये बेसिकली मैंने फंक्शन समझा है, लेकिन अगर आपको मोटे पैमाने पर यूज करना हो तो भी आप यूज कर सकते हो। फ्रेंड्स आज का चौथा फंक्शन है Countblank function. तो चलो देखते हैं फ्रेंड्स Countblank function क्या करता है। आप जो भी रेंज देते हो वो रेंज में अगर कितने ब्लैंक सेल है वो काउंट करने के काउंट करके देता है। चलो एक बार देखते हैं। इक्वल टू हम यहाँ ने यह लगाते हैं equal to C O U N count blank, count blank function हमने दे दिया। वैल्यू वन वैल्यू टू इस तरह से चलो हमने ये दे रखा है, ये ये दिया है और ब्रैकेट और करके एंटर प्रेस करेंगे। ठीक है, आपने देखा जीरो आया क्यों, जो हमने रेंज दी थी वहां पर कोई ब्लैंक नहीं है, लेकिन जैसे मैं ये सेल को ब्लैंक करता हूं आप देख रहे हो वन हुआ, यहाँ पर ब्लैंक करने पर टू काउंट होता है। इस तरह से Countblank function यूज होता है। तो चलो आज का ये Countblank function खत्म हो चुका। फ्रेंड्स आज का पांचवा फंक्शन जो है वो है CountIf function. चलो फ्रेंड्स शुरू करते हैं CountIf function. CountIf function में आप कंडीशन लगा सकते हो, CountIf function में एक कंडीशन लगा सकते हो और आप कोई भी किसी चीज को काउंट कर सकते हो। जैसे कि मुझे यहाँ से यही जहां हमने Countblank function लगाया था वही रेंज में हमें CountIf function लगाना है। तो हम शुरू करते हैं equal to C O N T count if function, tab press करेंगे। अगर सजेशन ओपन नहीं है तो यहाँ से आप ओपन कर सकते हो, इसे मिनिमाइज कर सकते हो। चलो पहला पैरामीटर रहता है रेंज, तो हम यहाँ से रेंज सिलेक्ट करेंगे। हमने ये रेंज सिलेक्ट कर ली। चलो कोमा लगाएंगे। दूसरा पैरामीटर है क्राइटेरिया, क्या क्राइटेरिया लगाना है। अब अब देखो वन टू फाइव फाइव टू इस तरह से है। अगर हमें दो और दो से कम वाले यानी कि एक हो ऐसे कितने प्रोडक्ट है जिसके यूनिट एक ही हो, तो हम डबल कोट में लगाएंगे equal to one, double quote में लगा दिया इक्वल टू वन और ब्रैकेट और करेंगे, एंटर प्रेस करेंगे। आप देख रहे हो चार प्रोडक्ट ऐसी है, चार कस्टमर ऐसे है जिस, जिसकी यूनिट वन है। देखो यहाँ पर चार काउंट हुआ। अगर आप चेंज करना चाहे पांच से ज्यादा, अगर ऐसा लिखना चाहे कि पांच से ज्यादा तो ग्रेटर देन फाइव, एंटर प्रेस करेंगे, आप देख लो पाँच से ज्यादा हो ऐसी एक ही प्रोडक्ट है ए केबल हंड्रेड यूनिट। इस तरह से अगर पाँच से ज्यादा फाइव और फाइव इक्वल टू फाइव, इस तरह से देखो तीन दो बार फाइव फाइव प्रोडक्ट और एक हंड्रेड प्रोडक्ट। तो इस तरह से आप CountIf function का यूज कर सकते हो। फ्रेंड्स आज का छठा फंक्शन है वो है CountIfs function. तो चलो शुरू करते हैं। चलो फ्रेंड्स CountIfs function में हम क्या कर सकते हैं। Count if F, CountIf function में हमने एक ही कंडीशन लगाई थी, आप देख रहे हो यहाँ पर एक ही कंडीशन आती थी, लेकिन CountIf function में आप एक से ज्यादा कंडीशन लगा सकते हो। तो देखते हैं equal to C O U N T if S function लगा दिया। आप पैरामीटर देखो, criteria range one, criteria, criteria one, criteria range two, criteria two. तो सबसे पहले क्राइटेरिया रेंज वन देते हैं। चलो हमने क्राइटेरिया रेंज वन दिया है, ये कस्टमर नेम, कोमा लगाएँगे। क्राइटेरिया क्या है, क्राइटेरिया है हम लगा देंगे यहाँ पर डी, हमने डी लगा दिया, कोमा लगाएँगे। क्राइटेरिया टू, क्राइटेरिया टू देना है हमें प्रोडक्ट के नेम, कोमा लगाएँगे। क्राइटेरिया टू क्या है, हम लेंगे लैपटॉप। चलो हमने लैपटॉप लिया, कोमा लगाया। अगर क्राइटेरिया टू देना चाह, थ्री देना चाहते हो तो वो भी आ सकता है, criteria three, criteria range three, criteria three, range four, criteria four. इस तरह से आप मल्टीपल कंडीशन यहाँ लगा सकते हो। फिलहाल हम दो कंडीशन लगाएँगे, एंटर प्रेस करेंगे। आप देखो एक ही ऐसा बंदा है कस्टमर जिसका नाम डी है और लैपटॉप प्रोडक्ट परचेस किए। लेकिन अगर लैपटॉप वाले दूसरे को अगर हमने यहाँ पर डी चेंज कर दिया, आप देख रहे हो यहाँ CountIf में दो दिखा रहा है। तो फ्रेंड्स इस तरह से CountIfs function का भी आप यूज कर सकते हो। फ्रेंड्स आज का सातवां फंक्शन जो है वो है COuntUnique. तो चलो शुरू करते हैं। चलो फ्रेंड्स देखते हैं COuntUnique function क्या करता है। COuntUnique function जो है वो आप जो भी रेंज देंगे वो रेंज में अगर यूनिक आइटम होगी उससे काउंट करके देता है। जैसे कि हम यहाँ लगाएँगे equal to C O U count unique function, okay, count unique, और हम रेंज देने वाले हैं ये, यहाँ से रेंज हमने दे दी है और कॉमा ब्रैकेट ऑन करके एंटर प्रेस करेंगे। आप देख रहे हो चार, यहाँ पर रिटर्न फोर हुआ, क्यों? ढूंढो एक बार, एक दो पांच और हंड्रेड। इस तरह से चार ही यूनिक नंबर यहाँ पर हमने यूज किए हैं। अगर हमने यहाँ पर तीन लिखा और एंटर प्रेस कर दिया, देख रहे हो पांच हुआ, क्यों? वन टू थ्री फाइव और हंड्रेड। इस तरह से यहाँ अगर हमने फाइव सिक्स यूज किया तो यूनिक आइटम कितनी हो गई, छह। तो इस तरह से काउंट यूनिक आइटम भी आप रेंज में से ढूंढ सकते हो। तो चलो फ्रेंड्स, अगले फंक्शन की ओर आगे बढ़ते हैं। फ्रेंड्स, आज का आठवां फंक्शन है वो है Subtotal function. देखते हैं फ्रेंड्स, यहाँ हम देखने वाले हैं Subtotal function. लेकिन Subtotal function देखने से पहले हम कुछ समझने की कोशिश करते हैं। Subtotal function क्या करता है? ये मेरा डेटा है, मुझे इस जैसी यही डेटा में से मुझे यही डेटा में से सम चाहिए, लेकिन दो तरीके के सम हम कर सकते हैं। देखो, सबसे पहले कॉमन सम देखते हैं, S U M sum function लगाया, यहां से यहां रेंज सिलेक्ट की, एंटर प्रेस कर दिया, एक लाख इक्यालीस हजार चार सौ यानी कि one lakh forty one thousand four hundred यहाँ पर सम होकर आया हुआ है। लेकिन ये तो मैंने सम कर दिया, अगर ऐसा हुआ मुझे ये पांच नंबर, ये मयंक वाली जो आइटम है मैंने उसे हाइड कर दिया, जैसे रो हाइड कर दी, रो हाइड कर दिया, अब मेरे डेटा सेट में वो दिख नहीं रही है, मैं प्रिंट करता हूं तो वो भी नहीं दिखेगा। अगर प्रिंट करता हूं और नहीं दिखेगा तो फिर यहाँ सम तो इतने आइटम का हुआ, कोई भी बंदा देख यहाँ से सम लगाकर देखेगा कि इसमें तो इतना ही सम हो रहा है, तो फिर ऐसा क्यों? चलो उनका भी एक तरीका है, यहाँ सम अनहाइड कर देंगे। अब इसके जगह हम यूज कर सकते हैं Subtotal function. चलो हम Subtotal function यूज करते हैं। Subtotal function क्या करता है और किस तरह से कंडीशन है वो समझ लेना। इक्वल टू Subtotal, चलो ये Subtotal function हमने यूज किया। Subtotal function के अंदर सबसे पहले रहता है function code. Friends, function code क्या है? फंक्शन कोड ये सब टोटल के अंदर इतने ग्यारह फंक्शन यूज होते हैं, आप देख लेना, या एक दो तीन यहां से यहां तक ग्यारह फंक्शन का यूज आप यही Subtotal function में से कर सकते हो, लेकिन दो तरीके से है, अगर इग्नोर हिडन और इंक्लूड हिडन। सबसे पहले मैं इग्नोर हिडन वाला दिखाता हूँ। चलो यहाँ से हम देख लेते हैं सम। sum function का कोड है नाइन, हम यहाँ लिख देंगे नाइन, सम कोड फंक्शन नाइन लिखा। रेंज क्या है, यहाँ से यहाँ तक की रेंज है, और दो पैरामीटर थे, दो दो पैरामीटर हमने दे रखे हैं और ब्रैकेट और करेंगे, एंटर प्रेस करेंगे। आप देख रहे हो one lakh forty one thousand four hundred यहाँ पर सम हुआ है। अब ये मयंक वाली रो मुझे हाइड करनी है। जैसे मैं हाइड रो करता हूँ, देखो यहाँ से डेटाबेस में मुझे दिख नहीं रही है, प्रिंट में नहीं आएगी, लेकिन सम तो वही रहा। अब मैं और एक तरीका दिखाता हूँ, वो है फिर से हम यहाँ अनहाइड कर देंगे, यहाँ फंक्शन लगाएंगे। अब देखो इग्नोर हिडन नो नंबर था sum function में, लेकिन इंक्लूड हिडन, इंक्लूड हिडन में sum function का 109 कोड है। हम लिखते हैं 109 कोड। चलो 109 कोड लिखा है और एंटर प्रेस करते हैं। अब देखो सम वही है, मैं वही फिर से मयंक वाली रो हाइड करता हूँ। जैसे मैंने रो हाइड कर दिया, आप देख लो जो रो मैंने हाइड की थी वो डेटा वो सम में से निकल चुका है। और एक रो में हाइड करता हूँ, ये रो हाइड कर दी, देखो सम में से वो नहीं आता। यहाँ के यहाँ से यहाँ तक का सम ही हमें यह फंक्शन में आकर मिलता है। इस तरह से आप बहुत सारे 11 फंक्शन जो है वो फंक्शन का यूज कर सकते हो। जैसे कि यहाँ एवरेज है, एवरेज मुझे यूज करना है तो equal to Subtotal function, function code, average का फंक्शन कोड है 101 या तो 1। इग्नोर करना है हिडन को 1 लिखना है, अगर इंक्लूड रखना है तो 101 लिखना है। 101 लिखा मैंने, 101 कोड फंक्शन 101, और यहाँ से लेंगे हम एवरेज के लिए ये क्राइटेरिया रेंज और एंटर प्रेस करेंगे। देखो एवरेज इतनी है, लेकिन जैसे मैंने ये नरेश वाली रो को हाइड कर दिया, आप देख रहे हो एवरेज चेंज हो रही है। 5 नंबर वाली रो मैंने हाइड कर दिया, आप देख रहे हो एवरेज चेंज हो रही है। तो इसी तरह आप कर सकते हो। उसी तरह आप मैक्स सैलरी, मैक्स मीन वो भी है, देखो count, count A, max min, product, बहुत सारे फंक्शन इसमें है। ग्यारह, ग्यारह फंक्शन का यूज एक बार कर लेना, लेकिन और एक लास्ट में मैक्स वाला दिखा देता हूँ। Equal to Subtotal function में फंक्शन कौन रहता है मैक्स का 4। चलो अब इग्नोर हिडन में करते हैं 4 और सम लगाते हैं यहाँ से यहाँ तक का, ब्रैकेट और एंटर प्रेस करेंगे। 30,000 मैक्स क्या है 30,000, ठीक है। अगर मैंने यहाँ 35,000 लिखा है, एंटर प्रेस करेंगे, ये हो चुका। चलो फ्रेंड्स, ये था हमारा Subtotal function. लेकिन Subtotal function में दो ही चीज याद रखनी है। अगर आपको हिडन वाली रो लेनी है, काउंट में फंक्शन में इंक्लूड करनी है, तो आप ये फंक्शन यूज करना, इग्नोर हिडन वाली।
ये हिडन रो को इग्नोर करेगा और रिजल्ट देता है। लेकिन इंक्लूड हिडन में अगर करोगे, इनका मीनिंग ये रहेगा कि ये जो रो है वो इंक्लूड होगी फंक्शन में, यानी कि उससे काउंट नहीं की जाएगी। तो ये कोड और ये कोड कहाँ से कैसे यूज करना है आप अच्छी भली भली बात ही जानते हो, तो आप इस तरह से यूज करना। चलो बढ़ते हैं अगले फंक्शन की ओर। फ्रेंड्स आज का नौवां फंक्शन है वो है Round function. चलो देखते हैं। हाँ, एक डेटा है हमारा, नौ नंबर का फंक्शन है Round function. आप मैथमेटिकली बहुत सारे नंबर यूज करने वाले हो। देखो मुझे Round function यूज करना है तो राउंड क्या करता है, अगर ये 3.24 है तो उससे राउंड करना, यानी कि डेसिमल बिना डेसिमल वाली वैल्यू में मुझे कन्वर्ट करना है। वैसे भी आप देखा जाए तो डेसिमल वाली वैल्यू को आप यहाँ से कन्वर्ट कर सकते हो, यहाँ से डेसिमल को निकाल भी सकते हो और डेसिमल को बढ़ा सकते हो। लेकिन अगर फॉर्मूला के अंदर, फॉर्मूला में अगर हमें इस तरह से करना हो तो ये स्टैटिक स्टैंडर्ड टूलबार हमें काम नहीं आएंगे। कोई फॉर्मूला अगर आपने लिखी और फॉर्मूला में आपको अगर इसे राउंड अप करना है तो कैसे करेंगे, equal to R O U N D round function. Round function में रहते हैं कौन सी वैल्यू, ये वैल्यू है हमारी, कोमा लगाएंगे। दूसरा है प्लेस, यानी कि डेसिमल पॉइंट कहाँ तक रखना है। डेसिमल पॉइंट देखो, और डेसिमल प्लेस हमने यहाँ लिखा, हमने एक ही डेसिमल तक राउंड करना है और ब्रैकेट और करेंगे, एंटर प्रेस करेंगे। आप देख रहे हो नियरेस्ट वैल्यू में वो कन्वर्ट हो जाएगी। 3.24 है तो 3.20 हो चुका है। आप अच्छी तरह से जानते हो मैथमेटिक्स आपने यूज किया हुआ है। अगर 25 यहाँ होते, मैं 4 की जगह 5 लिखता हूँ, 25 होता तो 3.30 हो गया। आप देख रहे हो 0.5 होने पर क्या रहता है, एक वैल्यू अगले डेसिमल प्लेस में प्लस हो जाती है, आपने देखा। और यहाँ 24 था तो आपने देखा था 5 माइनस हो चुका, इस तरह से। देखो फ्रेंड्स, अगर तीन डेसिमल तक ले जाना है तो इसका मीनिंग क्या रहेगा, मैं इसे ड्रैग एंड ड्रॉप यहाँ पर करता हूँ, आप देख रहे हो तीन डेसिमल तक, यानी कि पीछे वाले 302.32295123, यानी लास्ट में जो थ्री डबल टू है वह तीन डेसिमल प्लेस पीछे लाना, यानी कि पॉइंट यहाँ पर है वन टू थ्री, यानी थ्री टू टू, इनके बाद मुझे पॉइंट ले, ये, ये तीन गिने जाएंगे, ये तीन डेसिमल प्लेस मुझे यूज करने हैं। तो 95 है तो क्या होगा, 2 की जगह 3 हो जाएगा, यहाँ देखो 3 हो चुका है। लेकिन अगर ये 95 है, 95 की जगह अगर मैंने 4 2 लिख दिया और एंटर प्रेस करेंगे, आप देख रहे हो यहाँ थ्री डबल टू, यानी कि पीछे वाले 42 का कोई मीनिंग यहाँ नहीं रहा।
और वो निकल चुका है। इस तरह से अगर माइनस डेसिमल प्लेस अपना आप देना चाहो तो क्या रहेगा, पॉइंट पॉइंट क्या रहता है, अगर मैंने यहाँ पर जीरो लिखा, आप समझो मैंने यहाँ अगर जीरो लिखा है तो इस तरह से होगा two hundred, two thousand three hundred forty six, क्यों कि पॉइंट के बाद सिक्स फाइव यानी पॉइंट फाइव से अप है, पॉइंट फाइव से अप है तो क्या हुआ, फोर्टी फाइव का फोर्टी सिक्स होता है जीरो करने पर। अगर मैंने वन प्लेस कर दिया तो इस तरह से होगा, छह के बाद फिफ्टी थ्री है इसलिए सेवन हो चुका है। अगर मैं यहाँ पर माइनस वन करता हूँ, आप देख लो माइनस वन में क्या हुआ, forty five, two three four five, four five है, फाइव है तो क्या हुआ, जीरो, फाइव जीरो हुआ। अगर मैंने माइनस टू लगा दिया, आप देख रहे हो तेईस सौ, और इसी तरह माइनस थ्री लगाता हूं इस तरह से टू थाउजेंड, ठीक है, यानी माइनस से यानी पॉइंट एक दो तीन माइनस पॉइंट चलेंगे यहाँ तक, दो के बाद कितनी वैल्यू वो दिखी जाएगी। आप मैथ अच्छी तरह से जानते हो फ्रेंड, इसलिए आपको पता है। चलो मैं इसे ड्रैग एंड ड्रॉप करता हूँ और यही इस तरह से आप फॉर्मूला यूज कर कर देख सकते हो कि राउंड फंक्शन किस तरह से वर्क करता है और कहाँ तक ले जाता है। चलो फ्रेंड्स बढ़ते हैं अगले फॉर्मूला की ओर। दसवां फंक्शन है वो है Roundup function. चलो देखते हैं फ्रेंड ये Roundup function क्या करता है। राउंड फंक्शन ने क्या किया था, डेसिमल प्लेस निकालने पर वैल्यू को नियरेस्ट वैल्यू में कन्वर्ट करने का काम राउंड फंक्शन ने किया था। यानी कि 24 है, पॉइंट फाइव नहीं है इसलिए बैक चला गया, अगर पॉइंट फाइव होता तो आगे चला जाता, लेकिन राउंड अप में ऐसा नहीं होगा। राउंड अप क्या करेगा, जो है नियरेस्ट वैल्यू से अप कर देगा। इस तरह से हम देखते हैं R U N D up, round up function, value हम वही देंगे, कोमा लगाएंगे, प्लेस हम वही देंगे और ब्रैकेट और एंटर प्रेस करेंगे। आप देख रहे हो 3.3, 24 था तो यहाँ 20 कर दिया था, लेकिन यहाँ पर 30 कर दिया। अगर यहाँ 24 की जगह जीरो वन है, फिर भी आप देख रहे हो 1 है तो 10 तक कन्वर्ट कर दिया। अगर यहाँ पर ट्वेंटी इलेवन है तो यहाँ 20 तक कर दिया। आप देखो यहाँ देखो 10 है, यहाँ 20, इस तरह से, ठीक है। ये हुआ, आप देख रहे हो तीन डेसिमल यहाँ पर और यहाँ पर कौन सा डिफरेंस दिखा रहा है, यानी कि अप में अप का मीनिंग ये रहता है कि आप जे हो तो पॉइंट के बाद जितनी भी वैल्यू हो उस तरह से वो अप कर देगा। चलो आज का तीसरा आगे बढ़ते हैं। नंबर 11 राउंड डाउन फंक्शन, यहाँ पर ही है राउंड, और जो राउंड अप होता है इस तरह से राउंड डाउन फंक्शन यूज होता है। देखो R U N D round down function, value हम वही देंगे, कोमा लगाएंगे, डेसिमल प्लेस भी हम वही रखने वाले हो, एंटर प्रेस करेंगे। आप देख रहे हो जैसे ये हुआ था इसी तरह ये हुआ है, क्योंकि राउंड डाउन में पॉइंट फाइव प्लस है क्या है वो नहीं देखा जाएगा। अगर यहाँ हमने लिखा है 56 तो क्या होना चाहिए 60, यहाँ 60 हुआ है, यहाँ 60 हुआ है, लेकिन यहाँ 35 ही रहेगा। पॉइंट फाइव से प्लस है तो एक नंबर प्लस कर दो, इससे नहीं डाउन होना पड़ेगा। तो इस तरह से राउंड डाउन फंक्शन यूज होता है। चलो हम हर जगह लगा कर देख लेंगे क्या इफेक्ट होता है। आप देख रहे हो इस तरह से सारे यहाँ पर और यहाँ पर हर जगह आप देख रहे हो कितना चेंजेस होता है। यहाँ पर इतना है, माइनस में है, माइनस फोर्टी थाउजेंड तक ले गया, देखो डाउन हो चुका है। पूरी फॉर्मूला आप समझने की कोशिश करना फ्रेंड्स। चलो बढ़, बढ़ते हैं अगले फंक्शन की ओर। फंक्शन नंबर 12 वो है If function. फ्रेंड्स ये जो If function है बहुत महत्वपूर्ण फंक्शन है और बहुत यूज आता है। एक बार ये फंक्शन अच्छी तरह से आपने समझ लिया, आपको कहीं दिक्कत नहीं रहेगी। If function बेसिकली है क्या? If function का मीनिंग होता है या तो ये नहीं तो ये, जो और तो। इस तरह से अगर यहाँ पर If function की सिंटेक्स कैसे रहती है, लॉजिकल एक्सप्रेशन, यानी हम लॉजिकल कंडीशन यहाँ पर लगाएंगे, ये होना चाहिए। अगर ये है, ये कंडीशन जो लगाते हैं वो कंडीशन अगर सही होती है तो ट्रू वैल्यू रिटर्न होती है। अगर ये कंडीशन गलत होती है तो फॉल्स वैल्यू रिटर्न होती है। अगर ट्रू वैल्यू पार्ट में हमने जो लिखा वो डिस्प्ले होगा, कंडीशन गलत होती है तो जो पार्ट फॉल्स में लिखा है वो रिटर्न होता है। समझने की कोशिश करेंगे। चलो हम यहाँ देखते हैं, हमें ग्रेड देना है। ये yogesh वाला स्टूडेंट जो है गुजराती में 35 लेकर आया है। अब ये गुजराती में 35 है, हमें ये देखना है अगर 35 या तो इससे बिलो है तो उसे ई ग्रेड मिलना चाहिए, अदरवाइज इसे डी ग्रेड मिलना चाहिए। हम यहाँ कंडीशन लगा दें इस तरह से। सबसे पहले लिखेंगे इफ, हमने If function लगा दिया। If function की पहला पैरामीटर रहता है लॉजिकल एक्सप्रेशन। ये लॉजिकल एक्सप्रेशन हमें क्या लगाना है, ये सेल में जो वैल्यू है वो वैल्यू अगर लेस देन 35 है, ये वैल्यू लेस देन 35 है तो ये हमारी लॉजिकल कंडीशन हुई। ये लॉजिकल कंडीशन में हम कोमा लगाएंगे। चलो कोमा लगा दिया। अब बारी आती है दूसरा पार्ट, यानी कि value if true, value true, तो ट्रू पार्ट लिखना है। अगर ये कंडीशन सही होती है तो हमें क्या देना है, 35 से कम है ऐसा हमने पूछा था, तो 35 से कम है तो हमें ई ग्रेड देना है, ई ग्रेड देना है। क्यों ई ग्रेड देना है, यानी कि 35 से अगर फेल होता है तो ई ग्रेड मिलना चाहिए। लेकिन ये कंडीशन सही हुई, गलत हुई, 35 से कम नहीं है, 35 या तो 35 से ज्यादा है। अगर इस तरह से है तो हमें क्या कंडीशन क्या होना चाहिए, यहाँ पर ट्रू फॉल्स कंडीशन लगानी है, तो हम फॉल्स कंडीशन लगाएंगे, डी ग्रेड मिल, इसे डी ग्रेड मिलना चाहिए। चलो तो तीन पार्ट थे, वन टू थ्री, तो हमने वन टू थ्री पार्ट लगा दिया। ब्रैकेट ओवर करेंगे, एंटर प्रेस करेंगे, आप देख रहे हो यहाँ पर डी हुआ है, क्यों थर्टी फाइव, लेकिन अगर हमने यहाँ थर्टी फोर लिखा, आप देख रहे हो ई ग्रेड होता है। हमने यहाँ फोर्टी लिख दिया, आप देख रहे हो डी ग्रेड हो चुका है। अब if if condition friends ऐसी कंडीशन है कि अगर एक कंडीशन के अंदर और एक कंडीशन लगाना यूज कर सक, यूज करना चाहो तो कर सकते हो, यानी कि एक If condition पे भीतर और एक If condition, यानी कि हमने चेक किया ये सेल थर्टी फाइव से कम है तो ई देना है, अदरवाइज डी देना है। तो ये जो फॉल्स वाला पार्ट था ना, वो फॉल्स वाले पार्ट में हमें और एक कंडीशन लगा सकते हैं। ये फॉल्स वाला हमने यहाँ से निकाल दिया, लेकिन फॉल्स पार्ट के अंदर हमें और एक If function लगाएंगे। हमने और एक If function लगा दिया। अब ये जो नया If function हमने लगाया है वो If function का फिर से तीन फॉर्मूला, तीन पार्ट होंगे, लॉजिकल एक्सप्रेशन होगी, ट्रू वैल्यू होगी और फॉल्स वैल्यू होगी। तो वो लॉजिकल कंडीशन क्या लगाएंगे हम, यही कंडीशन लगाएंगे, logical great less than fifty, less than fifty अगर है, दूसरी कंडीशन लेस देन फिफ्टी है तो ये हमारी कंडीशन हो गई, यानी कि लॉजिकल एक्सप्रेशन खत्म हो चुका है। अब ट्रू वैल्यू की बारी आई, पैंतीस से तो ज्यादा है लेकिन पचास से अगर कम है तो ट्रू कंडीशन में हमें देना है डी ग्रेड, हम लगाएंगे डी ग्रेड। चलो फिफ्टी से कम है तो डी ग्रेड देना है, कोमा लगाएंगे। अब बारी आती है फॉल्स वैल्यू की, तो हम फॉल्स वैल्यू लगा देंगे सी ग्रेड, लेकिन यहाँ सी लिखने से पहले फॉल्स वाले पार्ट में हमें और एक If condition लगाना है। फिर से हम एक If condition लगा सकते हैं, हम लगा देंगे नया इफ आया तो नया इफ के तीन कंडीशन रहेंगी, logical condition, true value, false value. तो लॉजिकल कंडीशन हम यही लगाते हैं, C two less than sixty five, comma लगा दिया, C two less than sixty five comma लगाया। अब बारी है ट्रू वैल्यू की, ट्रू वैल्यू हमें देना है सी, सी ग्रेड देना है, कोमा लगाएंगे। अब बारी है हमारी फॉल्स वैल्यू की। अब फॉल्स वैल्यू लिखना नहीं है, हमें फॉल्स वैल्यू में और एक If condition लगाना है। फिर से हम If condition लगाएंगे, यही कंडीशन रखनी है हमें, ये सेल less than eighty, less than eighty है, कोमा लगाएंगे। कंडीशन की बारी पूरी हो गई। अब ट्रू वैल्यू लिखना है, ट्रू वैल्यू में हम लिख देंगे बी ग्रेड, कोमा लगा देंगे। अब बारी है फॉल्स वैल्यू की। अगर ये कंडीशन फॉल हुई, फॉल्स हुई तो ये If function में आएंगे। ये If function की कंडीशन फॉल्स होती है तो ये If condition में आएंगे। अगर इनकी वैल्यू फॉल्स होती है तो यहाँ पर आएंगे, और यहाँ फॉल्स होती है तो यहाँ पर प्ले होगा। तो हम यहाँ और एक फंक्शन लग, फंक्शन लगा देते हैं if condition, if ये सेल ग्रेटर देन और इक्वल टू, ग्रेटर देन और इक्वल टू 80 है तो क्या होना चाहिए, ए ग्रेड मिलना चाहिए। चलो ये हो चुका है। अब उनके फॉल्स पार्ट में अब लिखना चाहो तो लिख सकते हो, वरना बाय डिफॉल्ट रहता है, हम फॉल्स में लिख देंगे। यहाँ पर हम लिखते हैं नॉट वैलिड, हमने लिख दिया नॉट वैलिड। चलो ये हुआ। अब फ्रेंड्स क्या करना है, जितने If कंडीशन लगाए थे वो सारे If कंडीशन के ब्रैकेट ऑन किए थे, एक दो तीन चार पांच, पांच If कंडीशन लगाए तो पांच If कंडीशन के ब्रैकेट ऑन हुए हैं। वही पांच ब्रैकेट ऑफ करने होंगे, एक तो ऑफ है, ये दूसरा, ये तीसरा, चौथा और ये पांच, पांच ब्रैकेट ऑफ हो चुका है। अब एंटर प्रेस करेंगे, आप देख रहे हो। अगर मैंने यहाँ लिखा है 51 सी ग्रेड, यहाँ लिखा है 50 सी ग्रेड, लेकिन 49 लिखेंगे 50 से कम यानी डी ग्रेड, यहाँ लिखेंगे 64, 64 यानी 55 से 65 से कम यानी सी। अगर 65 से ज्यादा है तो बी, और 80 से अप है तो ए ग्रेड। अब ये सारी फॉर्मूला को हम यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेंगे। तो इस तरह से हम कंडीशन लगा सकते हैं। आप जहां भी चेंजेस करना चाहो चेंज कर सकते हो, ऑटोमेटिकली ग्रेड चेंज होता रहेगा। तो फ्रेंड्स ये यूज है If कंडीशन का। If कंडीशन में और एक चीज भी यूज कर सकते हो, और एक मैं यहाँ एग्जांपल देना चाहूंगा। If कंडीशन के अंदर आप बहुत सारे फंक्शन भी यूज कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि If कंडीशन मैंने बताया इस तरह से यूज होता है। If कंडीशन के अंदर हमें कोई एक फंक्शन लगा दिया तो उससे भी हम ट्रू वैल्यू और फॉल्स वैल्यू दे सकते हैं। जैसे कि मैं एग्जांपल तौर पर यहाँ पर लिखता हूँ If function. If function में लॉजिकल के अंदर हम लिखते हैं एक बार sum function, हमने लिख दिया sum function, सम ऑन किया और यहाँ से यहाँ तक की रेंज ली है और सम के ब्रैकेट ऑन किया। सम लेस देन 200। आपने देखा कि यहाँ से यहाँ तक का सम अगर 200 से कम है तो ट्रू वैल्यू क्या होनी चाहिए? ट्रू वैल्यू होनी चाहिए, ट्रू वैल्यू होनी चाहिए इसमें से जो मैक्स आइटम है वो। तो हम और एक फंक्शन लगा देंगे मैक्स, यहाँ से यहाँ तक की मैक्स आइटम हमें लिखनी है। अब कोमा लगा देंगे। अब बारी है False function की, तो फॉल्स में क्या लिखेंगे? आप जो भी लिखना चाहो लिख सकते हो, अदरवाइज और एक फंक्शन लगा सकते हो। हमने लगा दिया मीन फंक्शन। मीन फंक्शन में हम लगाएंगे यहाँ से यहाँ तक का मिनिमम वैल्यू लगा देंगे। चलो ये ये फंक्शन खत्म हुआ, एंटर प्रेस कर देंगे। आप देख रहे हो मिनिमम वैल्यू 28 है, क्योंकि इनका यहाँ से यहाँ तक का सम 200 से ज्यादा है तो फॉल्स वैल्यू रिटर्न हुई। तो इस तरह से आप फंक्शन, If function के अंदर और फंक्शन भी यूज कर सकते हो। फ्रेंड्स, आज का गूगल का फंक्शन नंबर 13 And function. चलो देखते हैं And function क्या करता है। फ्रेंड्स, हमने If function तो देख लिया, अब बारी है And function की। And function क्या करता है? एंड, And function के अंदर आप बहुत सारी लॉजिकल कंडीशन लगा सकते हो। And function के अंदर जितनी भी लॉजिकल फंक्शन कंडीशन लगाओगे वो सारी फंक्शन कंडीशन ट्रू होनी चाहिए। अगर ये जितनी भी लॉजिकल कंडीशन हमने And function के भीतर लगाई है वो सारी कंडीशन अगर ट्रू होती है तो And function ट्रू रिटर्न करता है। लेकिन अगर लॉजिकल कंडीशन एक भी फॉल्स रिटर्न हुई, अगर एक भी लॉजिकल कंडीशन फॉल्स हुई तो And function फॉल्स रिटर्न करता है। कैसे, समझने की कोशिश करते हैं। पहली बात यह देखते हैं, देखो हम यहाँ एक, यहाँ एक फंक्शन लगाते हैं इफ ये इक्वल टू ए है, यानी D two, A cell equal to A है। अगर हमने एंटर प्रेस किया तो क्या हुआ? ट्रू हुआ। ये क्या रिटर्न होता है? ट्रू रिटर्न होता है, ठीक है। तो इस तरह से ट्रू रिटर्न हुआ। लेकिन ये फंक्शन की जगह यहाँ ए है, मैंने यहाँ पर लिख दिया 75, ये बी है, यानी हमारी कंडीशन यहाँ फॉल्स होती है। क्या हुआ? फॉल्स हुआ। ये ए नहीं है, बी है, बी है इसलिए यहाँ पर फॉल्स रिटर्न हुआ। अब यही इसी तरह से यहाँ हमने एक कंडीशन लगाई थी, हम एक से मल्टीपल कंडीशन चेक करना चाहे तो कहाँ चेक करेंगे? And function में चेक करने वाले हैं। चलो हम लगाते हैं and function, N D and function लगाया। अब लॉजिकल कंडीशन पहले क्या होनी चाहिए? चलो ये ग्रेड ये इक्वल टू इक्वल टू नहीं लगाएंगे, नॉट इक्वल टू करते हैं, नॉट इक्वल टू ई। अगर ये नॉट इक्वल टू ई है, कोमा लगाएंगे, ये हमारी पहली कंडीशन हो गई। डी टू, डी टू नाम ना सेल जो है वो ना इस नाम का सेल में ई नहीं होना चाहिए। अगर ई नहीं है तो ये कंडीशन ट्रू होती है, ठीक है, ये कंडीशन ट्रू है। एक बार देखते हैं, एंटर प्रेस करते हैं, देखो रिटर्न ट्रू हुआ। लेकिन अगर हमने यहाँ पर 33 लिखा, आप देख रहे हो 33 इक्वल टू ई, ई हुआ यानी फॉल्स। कंडीशन क्या थी कि ये सेल ई नहीं होना चाहिए, ये तो सेल ई है, यानी ये कंडीशन गलत हुई तो And function ने क्या रिटर्न किया है, फॉल्स रिटर्न किया है, ठीक है। अब हम इसी तरह से और एक कंडीशन लगाते हैं इसमें, ये सेल वाली, ये cell not equal to E होना चाहिए, कोमा लगा दिया तो ये हो चुका है दूसरी कंडीशन। अब तीसरी कंडीशन लगाते हैं, ये एक वाली सेल एच टू वाली, H two not equal to E grade, चलो not equal to E grade, ये तीन कंडीशन लगा दी, ये तीन कंडीशन हमने लगा दी है। ये तीन कंडीशन में तीनों के तीनों में अगर ई नहीं होगा तब ये ट्रू रिटर्न होगा, वरना फॉल्स रिटर्न होगा। एंटर प्रेस करेंगे, आप देख रहे हो फॉल्स है, क्यों? यहाँ पर बी, यहाँ पर पी, लेकिन यहाँ पर ई है। हम यहाँ लगती है 36, अब देखो ट्रू हुआ, क्यों हुआ? ये डी यानी कि कंडीशन सही, यहाँ पर भी सही और यहाँ पर भी सही, तीनों कंडीशन सही हुए तो ट्रू रिटर्न हुआ है। अब हमें और एक फंक्शन लगाना है, If function का यूज करेंगे। ये जो हमारा And function था, And function को हम If function में यूज करने वाले, यानी कि हम ये And function की फॉर्मूला को हम कॉपी कर लेते हैं। चलो And function की फॉर्मूला हमने कॉपी कर लिया ताकि अच्छी तरह से समझे। अब यहाँ से हम डिलीट करते हैं। अब हम लगाएंगे If function, हमने If function लगा दिया। यहाँ पर बाय डिफॉल्ट जो आगे लाइन में जो लगाया था, इसलिए यहाँ पर भी ऑटोमेटिकली ऑटो फंक्शन आ चुका है। If function लगा दिया हमने। इफ में हमें कंडीशन क्या देनी है, इफ हमारा पहला क्या रहता है, इफ में रहता है पहले लॉजिकल कंडीशन होनी चाहिए, ठीक है। लॉजिकल कंडीशन अगर ट्रू होती है तो ट्रू वाला पार्ट आना चाहिए, अदरवाइज फॉल्स वाला पार्ट सामने आएगा। तो लॉजिकल कंडीशन हम लगाएंगे एंड वाला फंक्शन, ये हमने लगा दिया, एंड वाला फंक्शन लिख लिया, ठीक है। अब एंड वाला फंक्शन लिख लिया है, अब कोमा लगाएंगे। हमारा ये एंड वाला पूरा फंक्शन हमारी लॉजिकल कंडीशन है। अब हमें पता है कि And function या तो ट्रू रिटर्न करता है या तो फॉल्स रिटर्न करता है। अगर And function ने ट्रू रिटर्न किया तो इफ, इफ कंडीशन कहाँ आएगी, ट्रू वैल्यू में आएगी। अगर And function ने फॉल्स रिटर्न किया है तो वो फॉल्स में आएगी। तो हमें ट्रू वाले पार्ट में क्या, ये ट्रू वाले पार्ट में लिखना है पास, हम पास लिख देंगे। चलो हमने पास लिख दिया।
And function में अगर फॉल्स रिटर्न होता है तो हम फॉल्स के अंदर लिखते हैं फेल। चलो इस तरह से ब्रैकेट ओवर एंटर प्रेस करेंगे, इफ कंडीशन खत्म हो गया, अब एंटर प्रेस करेंगे, आप देख रहे हो पास हो चुका है। अब इसे हम ड्रैग एंड ड्रॉप करने वाले हैं। चलो ये हुआ, आप देख रहे हो यहाँ पर ई कंडीशन, ई यहाँ पर ई है इसलिए फॉल्स रिटर्न हुआ था तो यहाँ फेल हुआ। अगर मैं यहाँ से 45 कर दिया तो पास, आप देख रहे हो। तो इस तरह से आप And function का यूज कर सकते हो। और, और भी बहुत सारे तरीके हैं फ्रेंड्स, लेकिन टाइम की लिमिट इसलिए आप यहाँ रुकते हैं और अगले फंक्शन की ओर बढ़ते हैं। फ्रेंड्स आज के गूगल के फंक्शन नंबर 14 वो है और फंक्शन। अब देखते हैं, इफ कंडीशन हमने देखी है, And function भी देख लिया और और फंक्शन देखना है। अब एंड और और ये दोनों फंक्शन के बीच में डिफरेंस क्या है। And function में क्या होता है, जितने भी लॉजिकल कंडीशन देते हैं वो सारी लॉजिकल कंडीशन ट्रू होनी चाहिए, तभी And function ट्रू रिटर्न करता है, अदरवाइज फॉल्स रिटर्न करता है। लेकिन और फंक्शन इससे अपोजिट है, जितनी भी कंडीशन देंगे उसमें से कोई एक कंडीशन भी सही हुई, एक भी कंडीशन सही हुई तो और फंक्शन ट्रू रिटर्न करता है, अदरवाइज वो फंक्शन फॉल्स रिटर्न करेगा। चलो कोई एक फंक्शन, कोई एक कंडीशन ट्रू होती है तो और फंक्शन ट्रू रिटर्न करता है। कैसे? चलो हम फिर से यहीं पर आएंगे जहां पर हम थे। हम ये कॉलम को कॉपी करके यहाँ लगाएंगे और रिजल्ट में और फंक्शन लगाने वाले हैं। चलो एक बार फिर से हम चेक करते हैं और फंक्शन। ठीक है, हमने और फंक्शन लगाए। लॉजिकल एक्सप्रेशन क्या रहेगी हमारी, वही जो हम And function में लगाई थी, ए ये D two equal to E, हम इस तरह से लगे, नॉट इक्वल टू नहीं लिखना है हमें, इस बार हम इक्वल टू लिखने वाले हैं। इक्वल टू ई है, ये पहली कंडीशन हो गई। आप देखो हम एक बार एंटर प्रेस करते फॉल्स रिटर्न हुआ। क्यों? क्योंकि ये कंडीशन सही नहीं है। यहाँ अगर हमने 33 लिखा है, आप देख रहे हो ये फेल बता है, यहाँ ट्रू हुआ है। क्यों? कंडीशन ट्रू हुई है इसलिए। चलो ये और फंक्शन ट्रू वाले फंक्शन रिटर्न किया। अब इसी तरह हम और कंडीशन लगाएंगे यहाँ पर और फंक्शन के जरिए। अब ये सेल की बारी इक्वल टू ई है और तीसरी कंडीशन लगाएंगे ये इक्वल टू ई है। चलो हमने एंटर प्रेस कर दिया, अब ट्रू हुई। ट्रू क्यों हुई अब समझ लो, मैं यहाँ पर भी 33 एंटर करता हूँ और यहाँ पर भी 33 एंटर करता हूँ। देखो यहाँ ई, ई और ई तीनों में ई ग्रेड आए हैं, यानी कि हमें कंडीशन और फंक्शन में क्या लगाई थी कि ई होनी चाहिए, यानी तीनों कंडीशन सही हुई तो ट्रू लगा दिया। लेकिन अगर हम यहाँ पर 36 करते हैं फिर भी ट्रू रहती है, ये कंडीशन फॉल्स हुई है। यहाँ पर भी थर्टी फिफ्टी सिक्स करते हैं, 46 फिर भी ट्रू रहती है, क्यों? ये कंडीशन गलत हुई, ये कंडीशन गलत हुई, लेकिन ये कंडीशन सही हुई है, तो हमें वो कंडीशन को भी इस कंडीशन को भी गलत करना होगा, यानी कि 40 लिख देते हैं, वो कंडीशन गलत होगी। जैसे ये गलत होती है, ये गलत गलत गलत, तो फॉल्स रिटर्न हुआ, अदरवाइज वे रिटर्न ट्रू करती है। समझ में आया? तो इस तरह से और फंक्शन हम यूज कर सकते हैं। चलो ये और फंक्शन को हम कॉपी कर लेते हैं और इफ कंडीशन के अंदर हम रखेंगे। यहाँ पर इक्वल टू इफ कंडीशन, बहुत सारी कंडीशन यहाँ ऑटोमेटिकली ले ली हमने, हमें नहीं चाहिए। अब हमारी लॉजिकल एक्सप्रेशन क्या होनी चाहिए, हमारा और वाला फंक्शन। चलो और फंक्शन में अगर किसी एक सेल में भी ई हुआ तो और फंक्शन ट्रू रिटर्न करता है, ठीक है। तो ट्रू फॉल्स में वो ट्रू पार्ट में चला जाएगा। अगर ट्रू पार्ट में जाएगा तो हम वहां क्या लिखेंगे, fail, F I L fail, हमने फेल लिख दिया। अदरवाइज क्या लिख देंगे, P A double S pass लिख देंगे हम, कैपिटल में लिखना है, okay, P A double S यहाँ लिखना है, पी ए डबल एस। चलो अब एंटर प्रेस करेंगे, आप देख लो पास। अब दोनों कंडीशन को मिलाकर देखते हैं, यहाँ पर पास है और यहाँ पर भी पास है। हम देखते हैं यहाँ, यहाँ 33 लिखा हमने, देखो हर दोनों की जगह फेल होता है। इसे ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हो और सेम रिजल्ट मिलता है। तो इस तरह से if function and function और फंक्शन का यूज कर सकते हो। चलो फ्रेंड बढ़ते हैं अगले वाले फंक्शन की ओर। फ्रेंड्स गूगल का 15 नंबर का फंक्शन आज हम देखने वाले हैं, वो फंक्शन है True function. फ्रेंड्स ये True function क्या करता है, सिर्फ वैल्यू ट्रू दिखाता है। इक्वल टू यहाँ टी आर यू ई लिखा, ट्रू लिख दिया हमने। चलो ऐसे नहीं, लेकिन इस तरह से T R U E true function, ये True function हमने किया। True function में कोई पैरामीटर नहीं रहते, इसलिए हम ब्रैकेट ऑन कर देंगे, वो बिना पैरामीटर वाला फंक्शन है। True function क्या करता है, ट्रू जो क्या स्ट्रिंग है, ट्रू नाम की स्ट्रिंग हमें रिटर्न करता है, यानी कि लॉजिकल कंडीशन में हम इसके इसका यूज कर सकते हो। समझ लो फ्रेंड्स, हमें ट्रू और फॉल्स रिटर्न करना हो तो कैसे करेंगे, True function का यूज कर सकते हैं। जैसे कि हम यहाँ यूज करते हैं if function. चलो हमने if function लगा दिया, ये सेल Less than equal to 50 है, ये हमारी कंडीशन तो हो गई, लेकिन ट्रू वैल्यू में हम क्या लिखेंगे? हमें ट्रू वैल्यू में रिटर्न क्या करना है? ट्रू करना है या तो फॉल्स करना है, यहाँ हमें कुछ लिखना नहीं है। अगर ट्रू रिटर्न करना है तो हम यहाँ टी आर यू ई इस तरह से ट्रू रिटर्न करेंगे तो वो फंक्शन में नहीं गिना जाता, वो लॉजिकल नहीं होता है, वो टेक्स्ट रिटर्न होता है। हमें लॉजिकली ट्रू रिटर्न करना है, तब हम यहाँ क्या करेंगे, टी आर यू, ये जो फंक्शन है True Function, वो True Function लिख सकते हैं, यानी कि ये फंक्शन लॉजिकली ट्रू रिटर्न करता है। और यहाँ पर हम लिख सकते हैं F S false, false value इस तरह से, और ब्रैकेट ऑन कर देंगे, एंटर प्रेस करेंगे, आप देख रहे हो 45 है, 50 से कम है, लेकिन अगर मैंने यहाँ 56 लगा तो रिटर्न होता है फॉल्स। ठीक है, ये फंक्शन बनता है, ये लॉजिकली हम यहाँ किसी और जगह यूज कर सकते हैं ट्रू और फॉल्स के लिए फ्रेंड्स। और दूसरी एक चीज, ट्रू का मीनिंग क्या रहता है? ट्रू यानी 1 रहता है और फॉल्स यानी 0 रहता है, वो ख्याल में रहे। ट्रू का मीनिंग 1 है और फॉल्स का मीनिंग 0 है। तो फ्रेंड्स ये जो False Function है वही है। देखो आज का हमारा ये ट्रू के बाद जो फंक्शन देखने वाले हैं वो फंक्शन है फॉल्स। फ्रेंड्स 16 नंबर का फंक्शन है False Function. तो फ्रेंड्स इसी तरह यहाँ पर आप False Function भी यूज कर सकते हो, एफ ए एल एस, इस तरह से False Function में कोई आर्ग्यूमेंट नहीं रहती, लेकिन आप इस तरह से यूज कर सकते हो जैसे हमने यहाँ पर यूज किया था। आप देख रहे हो True Function और False Function, यानी ट्रू यानी रिटर्न होता है 1 और फॉल्स यानी रिटर्न होता है 0। चलो फ्रेंड्स हम बढ़ते हैं अगले फंक्शन की ओर। फ्रेंड्स गूगल में आज हम देखने वाले हैं फंक्शन नंबर 17, वो फंक्शन का नाम है Switch Function. फ्रेंड्स अब Switch Function की बात करें तो आपके सामने कुछ इस तरह से डेटा है, जहां जहां ए ग्रेड हो तो ए ग्रेड के सामने एक्सेलेंट लिखना होना चाहिए। अगर बी ग्रेड, बी ग्रेड है तो उसके सामने बेस्ट लिख कर आना चाहिए, सी ग्रेड है तो गुड लिख कर आना चाहिए और डी है तो नॉट गुड आना चाहिए। जैसे हमने यहाँ पर अभी देखा था, आ, ये ये शीट में हमने देखा था यहाँ पास और फेल, तो ये जो ग्रेड आया हुआ है ग्रेड के सामने वो डी है तो इस, इस तरह से लिखा होना चाहिए। अगर वो इस तरह से लिखना चाहे तो कैसे करेंगे, तो इसके लिए फ्रेंड्स हम यूज करते हैं Switch Function. आज तो मैं अभी आपको यही शीट पे दिखाता हूँ, लेकिन आप ये शीट में से कई और शीट में भी ये फंक्शन का यूज कर सकते हो। जैसे कि यहाँ अगर मैंने ग्रेड लिख दिया ए, अगर मैंने ए ग्रेड लिखा हुआ है तो यहाँ पर एक्सीलेंट लिख कर आना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर कोई अभी ग्रेड तो नहीं है, तो हम क्या लगाएंगे, Switch Function. हम Switch Function का यूज करेंगे, एस डब्ल्यू आई लिखेंगे, स्विच हुआ, एक्सप्रेशन हुआ केस वन सेल। एक्सप्रेशन में क्या लिखेंगे, ये ये हमारा एक्सप्रेशन रहेगा, ये सेल, ये सेल में हम जो लिखेंगे वो हमारी लॉजिकल वैल्यू होगी, कंडीशन यानी एक्सप्रेशन होगा। ये हमारा पहला पैरामीटर है। अब केस वन क्या है, ए। अगर केस वन ए टू है तो केस वन वैल्यू क्या होनी चाहिए, ये प्रेस होनी चाहिए, ठीक है। अगर केस टू, केस टू अगर ये बी है तो वैल्यू होनी चाहिए ये। इसी तरह केस थ्री वैल्यू थ्री, इसी तरह कोमा लगाकर केस फोर वैल्यू फोर, और उसी तरह हम केस फाइव वैल्यू फाइव, ठीक है। अब ब्रैकेट ओवर करके एंटर प्रेस करेंगे, आप देख रहे हो एन ए की रिटर्न आती है, एन ए आई, क्यों, यहाँ कुछ नहीं मिला है। तो आप यहाँ और एक कंडीशन पहले लगा सकते हो। पहले लिखते हैं ए, हमने ए लिखा, देख लो ए यानी एक्सेलेंट, हमने यहाँ पर डी लिखा, डी यानी नोटबुक, ठीक है। अब यहाँ से कोई वैल्यू नहीं होती है तो एरर की रिटर्न आती है, तो वो एरर हम यहाँ डिटेक्ट करने वाले हैं। तो एक कंडीशन लगा सकते हैं इफ एरर, इफ एरर, चलो ये फंक्शन हमने, सॉरी यहाँ पर इफ एरर फंक्शन, चलो हमने इफ एरर फंक्शन लगा दिया। इफ एरर फंक्शन में क्या रहेगा, वैल्यू रहेगी। अगर जो वैल्यू आपने दे रखी है, यानी कि हमने ए वैल्यू दे रखी है, स्विच वाले पूरा Switch Function दे रखा है। अगर Switch Function हमारी वैल्यू है, Switch Function में कुछ एरर रिटर्न होती है तो वैल्यू एरर रिटर्न होती है तो हमें क्या दिखाना है वो हमारे दूसरे पैरामीटर में लिखना है, यानी हम यहाँ लिखेंगे कोमा लगाकर, अब दूसरा parameter value if error, value if error में हम रख देंगे ब्लैक और ब्रैकेट और करेंगे, यानी अब हमारा इफ एरर फंक्शन भी खत्म हो चुका है और Switch Function भी पूरा हो चुका है। एंटर प्रेस करेंगे, आप देख रहे हो ब्लैंक, ठीक है। हमने यहाँ पर लिखा है ए तो एक्सेलेंट, अगर डिलीट कर दिया है तो ये हुआ, यहाँ लिख दिया सी तो गुड, यहाँ पर लिख दिया ई बैड, ठीक है। तो इस तरह से आप Switch Function का यूज कर सकते हो। फ्रेंड्स बढ़ते हैं आज के 18 नंबर के फंक्शन, वो है Concat function. तो चलो शुरू करते हैं। फ्रेंड्स आज का 18 नंबर का फंक्शन जो है Concat function है। Concat function क्या करता है मैं आपको दिखा देता हूँ, C O N C A T. चलो ये Concat function में लिखा। Concat function में सिर्फ और सिर्फ दो पैरामीटर है, याद रहे फ्रेंड्स, सिर्फ दो पैरामीटर, यानी कि आप कोई दो वैल्यू दे सकते हो। मैंने यहाँ लिख दिया है 20 और दूसरे वैल्यू में हमने लिख दिया है digiclass, चलो digiclass लिख दिया। दो वैल्यू हमने दी है, ब्रैकेट और करेंगे, एंटर प्रेस करेंगे तो दोनों को मिलाने का काम यह फंक्शन करता है। याद रहे, अगर न्यूमेरिक वैल्यू है तो इस तरह से लिख सकते हो, अगर टेक्स्ट हो, स्ट्रिंग वैल्यू हो तो डबल कोट में लिखना कंपलसरी है। कोई भी दो फंक्शन लगा दे तो दो वैल्यू आप यहाँ लगा दोगे वो कंकेट हो। हमने ये लगाई और कोमा लगा कर ये लगाई और एंटर प्रेस करेंगे, आप देख रहे हो तो दो वैल्यू को मिलाने का काम, दो वैल्यू को ज्वाइन करने का काम ये Concat function करता है। लेकिन सिर्फ दो ही वैल्यू होनी चाहिए, दो ही पैरामीटर चलेगा, उससे ज्यादा नहीं चलेगा। तो चलो फ्रेंड, ये छोटा सा काम था Concat function का, वो आपने मैं, मैंने आपको दिखा दिया है। फ्रेंड्स, गूगल के आज के 19 नंबर का फंक्शन रहता है Concatenate function. तो चलो शुरू करते हैं। चलो फ्रेंड्स, अब हम Concatenate function का यूज करेंगे। आपके सामने है यहाँ पर नेम और विलेज और डिस्ट्रिक्ट और स्टेट, इस तरह से सबको आपको मिलाना है, ठीक है। हम यहाँ लगाएंगे Concat Concatenate function. चलो आप देख रहे हो वहां पर सिलेक्शन होकर आ चुका है, हम टैब प्रेस करेंगे। Concatenate function क्या करता है, Concat function में सिर्फ दो ही वैल्यू चलते हैं। Concat function में आप बहुत ज्यादा वैल्यू यूज कर सकते हो। जैसे कि मैंने ये नेम एस से ले लिया, कोमा लगाया, ठीक है। ये ने, ये नेम के बाद एक स्पेस आनी चाहिए या तो कोमा लगा कर आना चाहिए। मैंने इस तरह से कर दिया, पहले नाम आएगा फिर गांव का नाम आएगा। गांव का नाम लगाने के लिए हम लगा देंगे ये सेल, ठीक है, समझ लेना। पहले नेम लिखा है और गांव का नाम यहाँ पर लिखा है, दोनों के बीच में मैंने कोमा लगाया, कोमा मुझे डबल कोट के अंदर लिखना है। उसी तरह फिर से मैं आ, स्पेस देना चाहता हूँ तो मैंने स्पेस लगाई और इस तरह से, ठीक है। तो अब स्ट्रिंग क्या हुए, ये पहली स्ट्रिंग हुई, ये स्ट्रिंग नंबर वन है, ये स्ट्रिंग नंबर टू है, ये स्ट्रिंग नंबर थ्री और ये स्ट्रिंग नंबर फोर। जितनी भी स्ट्रिंग देना चाहते हो वो सारी स्ट्रिंग को आपको कोमा लगाकर सेपरेट यूज करना है। ये कोमा लगा दिया, अब और एक बार स्पेस यूज करूंगा, फिर ये स्टेट लगाता हूँ और ब्रैकेट एंटर प्रेस करता हूँ। आप देख रहे हो इस तरह से ये मेरा नेम के साथ पूरा ये एड्रेस बन चुका है। अगर मुझे इस एड्रेस को इस तरह से अगर लिखना चाहता हूँ तो मैं लिख सकता हूँ। मैंने यहाँ से ब्रैकेट लगाया और यहाँ यहाँ पर भी कोमा लगाने के बाद इस तरह से ब्रैकेट लगा सकता हूँ और एंटर प्रेस करूंगा। देख लो नेम और ब्रैकेट के अंदर उसका एड्रेस हमें मिल जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप Concatenate function का यूज कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि रेफरेंस ही देना है, कोई भी स्टैटिक वैल्यू और रेफरेंस दोनों को एक साथ भी मिला सकते हो।
तो आप इस तरह से Concatenate function का यूज कर सकते हो। चलो फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं। आज का हमारा लास्ट फंक्शन, जो फंक्शन का नाम है Join function. तो चलो लास्ट फंक्शन के बारे में सीखने की शुरुआत करते हैं। फ्रेंड्स आप आज का जो लास्ट फंक्शन है वो है, अम, यही Join function. अगर देखो Concatenate function क्या करता है, सिर्फ दो वैल्यू को कवर करता है, और एक Concatenate function क्या करता है, बहुत सारी वैल्यू आप दे सकते हो, लेकिन सारी वैल्यू को आपको सेपरेटर लगाना है और बारी-बारी से सेपरेट यूज करना है। यानी कि अगर इस तरह से बहुत सारी वैल्यू को कंकट करना हो, ज्वाइंट करना हो, तो हम Concatenate function का यूज नहीं कर सकते। लेकिन आज मैं दिखाने वाला हूँ वो है Join function, वो भी बहुत आसान है। अगर एक बार समझ लो, आपके पास यहाँ, मेरे पास तो इतने ही है, लेकिन अगर इससे ज्यादा 1000, 2000, 5000 लिस्ट मेरे पास लिखी हो, वो सारी लिस्ट को मुझे एक साथ कंकटेनेट करना हो तो कैसे करेंगे? एग्जाम्पल के तौर पे अगर आपके पास 1000 एम्प्लॉय है, 1000 एम्प्लॉय के आपके पास 1000 ईमेल आईडी होंगे, वो ईमेल आईडी को आपको एक ही सेल में लिखना है तो कैसे लिखेंगे? उसके लिए आता है Join function. ये Join function, Join function को समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले रहता है डेलीमीटर। डेलीमीटर यानी आप किसके जरिए कनेक्ट, कंकटेनेट यानी कि ज्वाइन करना चाहते हो, स्ट्रिंग को कैसे कनेक्ट करनी है। मैं डेलीमीटर के में लगा देता हूँ कोमा, ये मेरा पहला पैरामीटर हुआ डेलीमीटर, और डेलीमीटर में मैंने कोमा लगाया, यानी कि हर एक वैल्यू के बीच ये, ये दोनों के बीच में कोमा लग जाएगा। अब वैल्यू और एरे, आप यहाँ ऐसा नहीं है कि सिंगल वैल्यू दे सकते हो, सिंगल वैल्यू भी दे सकते हो और एरे भी दे सकते हो। मैंने यहाँ से यहाँ तक का एरे लगा दिया, सॉरी, ऐसे डिलीट करेंगे, डिलीट करने के बाद ये रेंज दे सकते हैं। चलो हम एंटर प्रेस करेंगे, आप देख रहे हो ये सारे की सारी, अ, सेल में जितनी भी वैल्यू हो सारी वैल्यू आप देख रहे हो कोमा लगाने के बाद सेपरेट हो चुकी है। अगर मुझे यहाँ कोमा नहीं लगाना है, डैश लगाना है, एंटर प्रेस करेंगे, आप देख रहे हो सारी वैल्यू के बीच में डैश आ गई। अगर ऐसा नहीं है कि एक ही रेंज दे सकते हो, मल्टीपल रेंज दे सकते हो। चलो मैं दूसरी ओर एक रेंज देता हूँ, मैंने ये रेंज भी दे दी यहाँ से यहाँ तक, एंटर प्रेस कर दिया, आप देखो एंड यहाँ से यहाँ तक वेयर, ये लास्ट वाला वेयर, वेयर के बाद दूसरी व्यास yogesh वाला, देखो सारे के सारे यहाँ आ चुके, देखो सबके बीच में कोमा आ चुका है, सबके बीच में। तो इस तरह से आपके पास अगर 1000, 2000, 10,000 जितने भी, अ, स्ट्रिंग जितने भी वैल्यू है सबकी स्ट्रिंग बनानी है तो आप इस तरह से स्ट्रिंग बना सकते हो। इसलिए फ्रेंड्स ये Join function भी आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण फंक्शन है। फ्रेंड्स आशा रखता हूँ आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो फ्रेंड्स एक लाइक जरूर बनती है और मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि सारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। फ्रेंड्स मिलते हैं ऐसे ही google sheet के फंक्शन पार्ट टू में। तब तक थैंक्स फॉर वॉचिंग। मैं हूँ yogesh Vyas from computer digiclass. Good bye.